पर किसान उखड़े हुए नज़र आ रहे हैं आपको बता दे कि बैंक प्रबंधक के द्वारा किसानों को उनकी ही कमाई की राशी नहीं दिये जाने से किसान आज लामबंद है जिसके चलते बैंक में ताला बंदी करने तक की नौबत आ गई है जिसके बाद विधायक और संसदिय सचिव अंबिका सिंग देव ने ओनलाइन किसानों से चर्चा कर उनकी समस्या जानी तदा समस्या का समाधान करने हैं तू ततकाल बैंक के प्रभंदन से बात की गई बीते मंगलवार से पैसे निकालने के लिए विड्रोल भरे हुए हैं जो आज बुधवार तक नहीं मिल सका अंत में जब किसान लाम बंद हुए और बैंक में ताला जुड़ने की बात कही तब ततकाल बैंक मेनेजर के द्वारा दूसरे बैंक से धनराशी लाकर किसानों को वित्रण कर दी गई वही कुछ लोगों ने बताया कि बैंक मेनेजर का तबादला बलरामपूर हो गया है इसके बाद भी बैंक मेनेजर यहां से बलरामपूर नहीं जा रहे हैं और यहीं रटे हुए हैं जब से यह बैंक मेनेजर इस बैंक में आए हैं तब से किसानों को बहुत परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है। किसानों ने यह भी का कि इसकी शिकायत कलेक्टर कोरिया से भी की जाएगी। कोरिया से सम्वादाता राजु शर्मा की रिपोर्ट कि मेरे साथ हो रहा है तो दुल्यक बादे छोड़ देजिए तब कि मेरे खाताम पाइचा है अभी बोलना इच्छा है बज़े पाइचा नहीं है तो पाइचा दू नंग मत कर वाद दिदी कि मैं नजल कहा रहने वाला हूँ यहां कल से बल भी आया था और आज भी चेक दिया हूँ तेकि मेरे विड्रावल आपका का नाम है राम जी कहां से हैं बढ़ाओ कराम बढ़ाओ कर दिदी बढ़ाल भरत रापक प्रप्शनी मिला इनका बने बने वाद रखाया है नहीं नहीं है तो पर पोर नहीं मिला सर्का पहां लगए अशी ही लेड़ पर पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइच, शेर और सब्स्क्राइ बढ़ाओ करें, बढ़ाओ करें, बढ़ाओ करें।